ये बच्चा आपका है योगेंद्र जी?
हाँ।
कब जन्म लिया इसने?
ये सोलह तारीख को जन्म लिया।
अच्छा मैं जब बेटी ने जन्म लिया था तो भावुक हो गए होंगे काफ़ी।
हाँ खुश हो गए बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा खुश हुए।
बहुत खुश हो गए। पूजा जी क्या खुशी है माँ बनने का?
बहुत ज़्यादा खुश है।
लगा था कि माता बन सकते हैं कभी?
जी कभी नहीं सोचे थे कि माता माँ बनेंगे।
कभी नहीं। अभी बच्ची को आप सही से हैंडल नहीं कर रहे हैं।
मेन बात है कि मेरा जो छोटा हाथ है ना इसलिए सही से नहीं रखा पा रहा है।
अच्छा अच्छा कभी आपने सपने में भी सोचा था कि एक पिता बन पाएंगे हम?
हम कभी सपना में भी नहीं सोचे कभी नहीं कभी नहीं।
कभी नहीं। ये बच्ची को ज़रा दिखाइए, डॉक्टर ने क्या बोला है कि कभी ये बच्ची आपकी हाइट की ही होगी या लंबी होगी?
और जो मेरे हाइट का होता है ना कभी कभी लड़की भी नहीं मिलता है चाहे लड़का भी नहीं मिलता है कभी कभी होता है।
अच्छा।
जी कभी कभी मैसेज मेरे ही हाइट के दोस्त लोग करते रहते हैं।
हाँ। ये क्या कर रहे हैं, बच्ची को जैसे तैसे उठा ले रहे हैं।
कभी कभी ठीक से उठा लेते हैं कभी थोड़ा मोड़ा दिक्कत हो जाता है।
तो उस टाइम आप डांटती होंगी जब दिख नहीं डांटती हैं।
नहीं।
लाख अजूबे देखे होंगे आपने, लेकिन आज बिहार में एक और अजूबा दिखाने जा रहे हैं। एक तीन फुट का जोड़ी ऐसा है जिसने बच्चे को जन्म दिया है। लोग कह रहे थे कि ये मुमकिन नहीं है, लेकिन देख लीजिए तीन फुट के योगेंद्र जी और तीन फुट की पूजा जी हैं, उन्होंने एक प्यारी सी नन्ही सी बच्ची को जन्म दिया है। अभी हमारे सामने इनके हाइट का आप तुलना कर सकते हैं कि इनकी हाइट कितनी है, तीन फीट के है ये। बाकी ये बच्चा आपका है योगेंद्र जी?
हाँ।
कब जन्म लिया इसने?
ये सोलह तारीख को जन्म लिया।
अच्छा, तो लगा था कभी पिता बन सकते हैं?
जी। कभी नहीं लगा था।
आइए बैठकर बात करते हैं। इनके हाइट का अनुमान आपको लग गया होगा कि इनकी हाइट कितनी है, तीन फीट के हैं ये लोग। और पूजा जी और योगेंद्र जी की कहानी सोशल मीडिया पे काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड करती है। योगेंद्र जी एक युवा नेता हुआ करते थे और इनकी शादी नहीं हो रही थी। अचानक से किसी प्रकार से शादी तो हो गई, लेकिन फिर सवाल ये खड़ा कर रहे थे घर वाले कि तुम पिता नहीं बन पाओगे, ऐसा मतलब लोग ताना वाना भी देते होंगे। लेकिन अचानक से फिर एक दिन चमत्कार होता है और इनके घर में एक नन्ही सी पड़ी जन्म लेती है। और डॉक्टर का कहना है कि भाई ये तुम्हारे ऊपर नहीं जाने वाली है, ये बच्ची काफ़ी लंबी होने वाली है। क्या सही बोल रहे हैं ना?
सही बात है।
अच्छा, मैं जब बेटी ने जन्म लिया था तो भावुक हो गए होंगे काफ़ी?
हाँ खुश हो गए बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा खुश हुए।
बहुत खुश हो गए। अच्छा, कभी आपने सपने में भी सोचा था कि एक पिता बन पाएंगे हम?
हम कभी सपना में भी नहीं सोचे कभी नहीं कभी नहीं।
कभी नहीं। अच्छा, डॉक्टर ने क्या बोला है? ये बच्ची को ज़रा दिखाइए, डॉक्टर ने क्या बोला है कि कभी ये बच्ची आपकी हाइट की ही होगी या लंबी होगी?
नहीं ये बोले कि आपके दोनों मम्मी पापा से अलग हाइट का होगा।
अलग होगी, मतलब लंबी होगी बेटी।
जी अलग होगा।
इस बात की ज़्यादा खुशी है?
लंबी होगी। हाँ बहुत ज़्यादा खुशी है।
देख लीजिए, ये तीन फुट का ऐसा जोड़ा है जो सोशल मीडिया पे आज धमाल मचा रहा है। और जब इन्होंने बच्चे को जन्म दिया तो इनका वीडियो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड किया। हॉस्पिटल में ये लोग व्लॉग बना रहे थे और वहां पर भी इनका वीडियो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड कर रहा था। सबसे बड़ी बात तो ये है कि दोनों की जो जोड़ी है वो इस बात का प्रमाण देती है कि एक कहावत पहले था, रब ने मिला दी जोड़ी। उसी तरीके से आप देख सकते हैं कि दोनों की जोड़ी भगवान ने मिलाई और आज इन्होंने बच्चे को जन्म दिया है। अच्छा, बच्ची का नामकरण हो गया?
नामकरण हो गया।
सुनने में आया था ये बात कि आपने YouTube के माध्यम से बच्ची का नामकरण किया, YouTube की जनता ने जो बोला वो नाम रख दिया, सही बात है क्या ये?
हाँ यूट्यूब के जनता जो बोले उसी के नाम रखे हैं जनते के नाम।
अच्छा।
जो मेरे यूट्यूब पर जितने चाहने वाले लोग हैं उसी के कहने पर हम अपने बेटी का नाम रखे हैं।
अच्छा, तो योगेंद्र जी, जिस समय शादी हुई थी आपकी, तो उस समय शादी से पहले क्या कुछ दिक्कत हुआ?
जी।
शादी विवाह में लड़की नहीं मिल रही होगी, ऐसा कोई दिक्कत हुआ था?
और जो मेरे हाइट का होता है ना कभी कभी लड़की भी नहीं मिलता है, चाहे लड़का भी नहीं मिलता है कभी कभी होता है।
अच्छा, अभी आपके मित्र या फ्रेंड सर्किल में कोई ऐसा है जो आपके हाइट का है, उसे लड़की नहीं मिल रही है?
जी। नहीं, मेरे संपर्क में तो अभी दोस्त नहीं है, दोस्त हो चाहे कोई नहीं है। जब से हम अपने यूट्यूब चैनल पर या फेसबुक पर हम अभी वायरल चल रहा है ट्रेंडिंग कभी कभी मैसेज मेरे ही हाइट के दोस्त लोग करते रहते हैं।
हाँ।
जी, एक वैशाली ज़िला का कमेंट किए थे और एक यूपी का कमेंट किए थे। उस मतलब लड़की का भाई किए थे कमेंट और एक वैशाली ज़िला का लड़का किए थे कि योगेंद्र जी हम आप ही के हाइट के हैं।
अच्छा, लोग बताते हैं कि हम आप ही के हाइट के हैं।
हाँ। जी।
अच्छा योगेंद्र जी, समाज में आप निकलते होंगे तो अब तो काफ़ी ज़्यादा इज्जत मिलती होगी।
हाँ, बहुत ज़्यादा कि आप पहले तुम कुछ नहीं था, अब तुम पापा बन गए, गार्जियन के समान हो गए।
अच्छा, तो अब एक चीज़ बताइए, जब शादी ब्याह नहीं हो रहा था तो गांव समाज के लोग मजाक उड़ाते थे क्या?
जी। हाँ, बहुत मज़ाक उड़ाते थे, ताना भी मारते थे। हाँ हाँ।
अच्छा, ताना तक मारते थे लोग। देख लीजिए, लोग इन्हें ताना मारते थे कि तुम पिता नहीं बन सकते हो, तुम कोई जिम्मेदारी नहीं उठाओगे, तुम्हारा जीवन आम नहीं है, तुम आम लोगों की तरह नहीं जी सकते हो। लेकिन इस बात को गलत साबित करने में पूजा जी ने इनका साथ दिया, इनसे शादी ब्याह किया और आज ये पिता बन गए हैं और काफ़ी ज़्यादा भावुक नजर आ रहे थे, काफ़ी ज़्यादा खुश नजर आ रहे थे और अपनी यूट्यूब की जनता के कहने पर ही इन्होंने अपनी बच्ची का नामकरण किया है। अच्छा योगेंद्र जी, अब बच्ची को क्या बनाना है पढ़ा लिखा के?
पढ़ा लिखा के कोई अफ़सर बनाना है।
अफसर बना देना बेटी को।
हाँ।
देखिए, बिहार के सीतामढ़ी जिले के ये रहने वाले दो प्रेमी जोड़े हैं जिन्होंने शादी रचाई और आज देख लीजिए कि इन्होंने एक प्यारी सी बच्ची को जन्म दिया है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि योगेंद्र जी को इस बात का बिल्कुल अफसोस नहीं कि बेटी हुई है। जिन लोगों की मानसिकता छोटी होती है उनके गाल पे बहुत बड़ा तमाचा देते हैं योगेंद्र जी। बेटी हुई है, कोई समस्या नहीं ना है?
कोई समस्या नहीं, बेटी और बेटा में क्या फ़र्क है? अभी तो देख रहे हैं अभी पूरे भारत में और बेटा से ज़्यादा बेटी ही नाम रोशन कर रहा है।
सही बात है।
जी।
देख सकते हैं योगेंद्र जी की सोच काफी ज्यादा महान है और आज आपको बता दें कि योगेंद्र जी पिता बन गए और इस बात की इन्हें बहुत ज्यादा खुशी है और यूट्यूब चैनल में व्लॉगिंग वगैरह भी ये करते हैं। पूजा जी हमारे साथ है। पूजा जी, क्या खुशी है माँ बनने का?
बहुत ज़्यादा खुश है।
लगा था कि माता बन सकते हैं कभी?
जी कभी नहीं सोचे थे कि माता माँ बनेंगे।
कभी नहीं।
जी नहीं।
बच्चे का रख रखाव सही से कर ले रही है, दिक्कत नहीं ना हो रहा है संभालने में?
जी नहीं नहीं।
देखिए अभी अच्छा योगेंद्र जी आपको देख रहे हैं, बच्ची को कभी हाथ पकड़ के आप उठा दे रहे थे, बचपना आपके अंदर भी है, अभी बच्ची को आप सही से हैंडल नहीं कर रहे हैं।
मेन बात है कि मेरा जो छोटा हाथ है ना इसलिए सही से नहीं रखा पा रहा।
अच्छा, मतलब छोटे हाथ होने की वजह से बेटी को सही से रख नहीं पाते।
नहीं।
अच्छा, ये क्या कर रहे हैं, बच्ची को जैसे तैसे उठा ले रहे हैं?
कभी कभी ठीक से उठा लेते हैं, कभी थोड़ा मोड़ा दिक्कत हो जाता है।
तो उस टाइम आप डांटती होंगी जब दिख नहीं डांटती हैं।
नहीं।
देखिए अब पिता है और पिता का जो हृदय होता है अपने बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा कोमल होता है। अब बेचारे मजबूर है कि छोटे हाथ होने की वजह से सही से हैंडल नहीं कर पाते, लेकिन जैसे भी होता है अपनी बच्ची को खिलाते हैं और अपने बच्चे से स्नेह करते हैं, प्यार करते हैं।
अच्छा, बच्ची जब घर में आई होगी तो घर के तमाम लोग तो काफ़ी ज़्यादा खुश होंगे?
हाँ, बहुत ज़्यादा मेरे पूरे फैमिली के लोग खुश हैं और मेरे रिश्तेदार भी लोग खुश हैं, बहुत ज़्यादा खुश हैं।
सब बधाई दे रहे हैं।
जी।
फ़ोन कहाँ कहाँ से आ गया अभी तक?
फ़ोन तो बहुत आया उस समय, बहुत आया, बहुत फ़ोन को मैं हैंडल किए। जी।
अच्छा, उस समय बहुत बधाई आ रही थी।
बधाइयाँ दी।
अच्छा, नेचुरल डिलीवरी हुआ या फिर ऑपरेशन वगैरह हुआ?
ऑपरेशन से हुआ, नॉर्मली नहीं हुआ।
सिजेरियन। अच्छा, सिजेरियन। देख सकते हैं अब इनकी इस कहानी को दिखाना, आप लोगों तक पहुंचाना, बस यही इस यही मकसद था, इस वजह इसका यही वजह था कि योगेंद्र जी का ये अनोखा जोड़ा, योगेंद्र जी और पूजा जी की अनोखी जोड़ी आप लोगों तक पहुंच सके। बाकी एक बार खड़े होकर के दिखा दीजिए, एक जोड़ा है जो कि बिहार के सीतामढ़ी जिले का रहने वाला है। बाकी इनके बारे में क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें।